दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Electricity Department में आई एक नई वैकेंसी के बारे में, एक नई भर्ती के बारे में। एंड इस भर्ती के लिए, इस वैकेंसीज़ के लिए आप सभी एलिजिबल होने वाले हो, यानी आप सभी इसके लिए आवेदन कर सकते हो, चाहे आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, ठीक है। एंड इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी रिलीज़ कर दिया गया है, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हो। कैसे कर पाओगे इसके बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब सर्च कर रहे हो, आप गवर्नमेंट जॉब करने में इंटरेस्टेड हो, तो इस वैकेंसीज़ के लिए ज़रूर अप्लाई करें। एंड एज क्राइटेरिया के बारे में पहले बता देता हूँ कि 21 से 40 साल के बीच रखी गई है एज क्राइटेरिया। प्लस अगर आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है, अगर आप S C, S T, O B C हो तो आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। एंड पोस्ट नेम की बात करें तो यहाँ पे assistant accountant के लिए जो है वैकेंसी आई हुई है। तो स्पेशली जो है ये कॉमर्स वालों के लिए भी है कि अगर आपने उसमें कंप्लीट कर रखा है डिग्री तो आपको ये जॉब मिल सकता है। एंड आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, एग्जाम डेट्स क्या होने वाली है एंड किस तरह की वैकेंसीज होली, होने वाली है और आपको काम क्या करना होगा। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे जो कि डिपार्टमेंट की तरफ से रिलीज़ कर दिया गया है। दोस्तों ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है पहले से। एंड इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो चैनल को subscribe करें एंड subscribe करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस करें। जब भी कोई नई वैकेंसी आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे हेडलाइंस देख सकते हो। विद्युत सेवा आयोग जिसको Electricity Department कहते हैं, UPPCL यानी Uttar Pradesh power corporation limited की तरफ से वैकेंसी आई हुई है। एंड यूपी की वैकेंसी है, बट ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल होने वाला है, कोई भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। यहाँ पे बात की गई है रिक्तियों की, बात की गई है कि किस तरह की रिक्तियाँ होने वाली है। टोटल पोस्ट की बात करूँ तो टोटल पोस्ट जो है असिस्टेंट जो अकाउंटेंट के लिए है, अत्य जो अन्य पिछड़ा वर्ग है उनके लिए 21 है, अनुसूचित जनजाति के जो श्रेणी के लोग हैं उनके लिए 11 है एंड अनुसूचित जनजाति श्रेणी के लिए लोगों के लिए 1 है। टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल जो है नंबर ऑफ पोस्ट 33 है, बट आपको नंबर ऑफ पोस्ट नहीं देखना, आपको सिर्फ एक पोस्ट के लिए फाइट करना है। आपको 33 में से कितनी पोस्ट चाहिए, सिर्फ एक पोस्ट चाहिए, इसलिए आपको इस वैकेंसीज के लिए ज़रूर अप्लाई करना है अगर आपको वाकई में जॉब की नीड है तो, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के पास आधार कार्ड अथवा जो है विधिमान्य फोटो एक पहचान पत्र का होना अनिवार्य है, कंपलसरी है, आपके पास डॉक्यूमेंट होनी चाहिए। वेतनमान की बात करूं कि अगर आप इस जॉब्स के लिए अप्लाई करते हो और आपकी जॉब लग जाती है तो सैलरी की दी जाए, क्या दी जाएगी, क्योंकि सैलरी सबसे मायने रखता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लेवल 5 के अकॉर्डिंग जो है 29,800 से लेके चौरानवे हज़ार तीन सौ के बीच जो है आपकी सैलरी होने वाली है, ठीक है। एंड अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता की बात की जाए तो यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप असिस्टेंट के लिए अप्लाई करते हैं, अकाउंटेंट के लिए, तो ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, वो भी कॉमर्स में, ठीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी से। एंड एज के बारे में बता दिया गया है कि एज आपकी जो होनी चाहिए वो 1/7/2020 को जो है न्यूनतम एज 21 वर्ष होनी चाहिए एंड अधिकतम जो है मैक्सिमम 40 साल होनी चाहिए। अगर आप एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं या इसके अलावा वैसे कास्ट से बिलोंग करते हैं जिनको एज रिलैक्सेशन मिलता है तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, आरक्षण का बेनिफिट भी मिलेगा।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि भाई सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। अगर आप इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई करोगे तो आपका सिलेक्शन कैसे होगा। तो यहाँ पे बताया गया है कि अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में उपलब्ध कराई गई सूचना के आधार पर लिखित परीक्षा जो है सीबीटी जो है वो ली जाएगी, सम्मिलित करवाया जाएगा एंड चयन लिखित परीक्षा के आधार पर जो है किया जाएगा। यानी आपका जो टोटली जो होगा वो डायरेक्ट मेरिट बेसिस पे नहीं होने वाला है, आपका एग्जाम्स के बेसिस पे होने वाला है। एंड लिखित परीक्षा जो आपका एग्जाम होगा ना उसमें बताया गया है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फिफ्टी प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे टोटल जो है बता दिया गया है वन फिफ्टी प्रश्न हो गए, यानी अलग अलग भाग में बताया गया। फर्स्ट जो आपका भाग होगा ना उसमें जो है फिफ्टी क्वेश्चंस पूछा जाएगा एंड एक मार्क्स का एक क्वेश्चन होने वाला है, वन बाई फोर की जो है आपकी माइनस मार्किंग भी होने वाला है। प्रथम भाग की परीक्षा में कम से कम पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य है, यानी फर्स्ट जो एग्जाम होगा उसमें फिफ्टी परसेंट अंक चाहिए। द्वितीय एग्जाम में जो है आपका अलग अलग जैसे general general English, general Hindi, arithmetic, accountant, इससे पूछा जाएगा। ये सिलेबस है, आपको पता ही होगा अगर आप इस तरह की प्रिपरेशन करते हो तो। तो इस उसके बेसिस पे जो है आपका जो है सिलेक्शन होगा। सिंपल सी बात ये समझ लेते हैं। एंड परीक्षा का स्थान क्या होगा एंड एग्ज़ाम कहाँ कहाँ पे हो सकता है, यहाँ बताया गया परीक्षाएं यथासंभव लखनऊ, मेरठ, आगरा एवं वाराणसी शहरों में होगी, यानी तीन चार शहरों के बारे में बताया गया, वहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा। उसके बाद बात कर लेते हैं अनापत्ति प्रमाण पत्र, चरित्र के बारे में, वैवाहिक स्थिति के बारे में। देखो यहाँ पे कैरेक्टर आपका सही होना चाहिए, मैरिड हो, ऐसे पुरुष या महिला अभ्यर्थी जो विधि विरुद्ध से एक से अधिक जो जीवित पत्नी पति रखते हो चयन हेतु अर्थ नहीं होंगे। अगर आपकी शादी एक से ज़्यादा मैरिड हो तो आपकी वाइफ है या हस्बैंड है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होने वाले। इन सब चीज़ों पे भी पता नहीं गवर्नमेंट की तरफ से जो है खास फोकस किया जा रहा है। एंड उसके बाद बताया गया है कि शारीरिक स्वस्थता प्रमाण पत्र, अभ्यर्थी का प्रतियोगितात्मक परीक्षा के आधार पर सेवा में नियुक्ति होती योग्य जाने पर मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा मेडिकल होता है, जब भी आपका सिलेक्शन वगैरह होगा तो मेडिकल तो लगेगा ही। चयन शुल्क एवं प्रोसेसिंग चार्जेस, देखो फॉर्म फीस कितना लगने वाला है। अगर आप यूपी के अनुसूचित जनजाति एवं हो तो आपको सेवन हंड्रेड रुपीज़ पे करना है। यूपी उत्तर प्रदेश के अन्य पिछड़ा वर्ग से हो आप, ठीक है, एंड नॉन क्रीमी लेयर के हेतु हो तो आपको जो है वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना होगा। एंड फिजिकली चैलेंज हो तो ओनली टेन रुपीज़ पे करना होगा, ठीक है। अब बात आती है आवेदन कैसे करें, इसके लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे और भी चीज़ें बताई गई है डिटेल्स में, कैसे करना है, कौन कौन कर सकता है, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, सब इसमें डिटेल्स में बता दिया गया है, तो आप पढ़ोगे तो समझ जाओगे। अब डेट्स की बात कर लेते हैं कि कब से कब तक आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑनलाइन आवेदन पत्र पूर्ण करने की तिथि जो नौ नौ से लेके आप उनतीस नौ तक कर सकते हैं, ठीक है। नेट बैंकिंग जो आपका जो डेबिट कार्ड के पेमेंट जो करोगे नौ नौ से लेके उनतीस तक सेम है। एंड स्टेट बैंक इंडिया के चलान द्वारा जो आप आवेदन करोगे नौ नौ से लेके एक दस दो हज़ार बीस तक कर सकते हो। एंड सीबीटी एग्जाम्स के बारे में भी दोस्तों क्लियर कर दिया गया है। ये इस तरह के इस तरह का बहुत कम देखने को मिलता होगा आपको कि एग्जाम का डेट्स पहले बता दिया जाए। अक्टूबर दो 2020 के चतुर्थ सप्ताह में यानी फोर्थ वीक में जो है आपका एग्जाम हो जाएगा। एंड यहाँ पे और भी चीज़ें बताई गई है जिसके बारे में आप एक बार ज़रूर इस नोटिफिकेशन को पढ़ लो एंड आपको पता चल जाएगा। एंड इस नोटिफिकेशन के थ्रू जो जो मैंने आपसे इन्फॉर्मेशन शेयर की है, अगर इस बीच कुछ रह गया हो, कुछ मैं बताना भूल गया हूँ या शेयर करना भूल गया हूँ, तो आप ज़रूर कमेंट में टाइप कर सकते हो। मैं आपके सारे प्रश्नों को उत्तर देने की पूरी की पूरी कोशिश करूँगा। एंड दोस्तों अगर आपने यहाँ तक पहुँचा है, आपने यहाँ तक वीडियो देखा है, अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक भी जरूर करें। एंड इस वैकेंसीज के लिए जरूर अप्लाई करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, telegram का भी देने वाला हूँ, वहाँ से भी जाके आप चेक कर सकते हैं। एक बार नोटिफिकेशन पढ़ें फिर उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much.